आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
नमस्कार दोस्तों, प्रश्न है, शैवाल में लैंगिक प्रजनन किसके निर्माण के फलस्वरूप होता है? तो दोस्तों, हमें बताना है कि जो शैवाल होते हैं, इसमें लैंगिक प्रजनन के फलस्वरूप किसका निर्माण होता है। ठीक है, तो दोस्तों जो शैवाल होते हैं यह पादप जगत के सदस्य हैं। और बात करें अगर शैवालों में लैंगिक जनन की, ठीक है, तो दोस्तों लैंगिक जनन में क्या होता है कि युग्मकों का, ठीक है, युग्मकों के का निर्माण होता है और युग्मकों के संलयन से नई संतति बनती है। ठीक है, तो दोस्तों जो शैवाल होते हैं इसमें क्या होते हैं, नर जननांग और मादा जननांग उपस्थित होते हैं। ठीक है, नर जननांग और मादा जननांग। ठीक है, जो नर जननांग होते हैं इससे क्या बनते हैं, नर युग्मक बनते हैं। ठीक है, और मादा जननांग से मादा युग्मक बनते हैं। ठीक है, और जब नर तथा मादा युग्मक संलयित होते हैं, ठीक है, तो इनसे क्या बनता है, जाइगो, ठीक है, जाइगो स्पोर बनता है। ठीक है, इसमें जाइगोट नहीं बनता क्योंकि इसमें विकसित लैंगिक जनन नहीं होता है। तो दोस्तों अगर बात करें विकल्पों की तो पहला है ऊ स्पोर, दूसरा है जू स्पोर, तीसरा है जाइगोट और चौथा और आखिरी विकल्प है जाइगो स्पोर। तो दोस्तों जो ई स्पोर होते हैं इनका निर्माण किस में होता है, कवकों में होता है। ठीक है, दूसरा है जू स्पोर। तो दोस्तों जब कवकों में, ठीक है, क्या होता है, अलैंगिक जनन होता है। ठीक है, यानी कि बिना युग्मकों के संलयन के जो जनन होता है उसे अलैंगिक जनन कहते हैं और इसमें जू स्पोर बनते हैं। ठीक है, तीसरा है जाइगोट। तो दोस्तों पादप तथा जंतुओं में, ठीक है, लैंगिक जनन के फलस्वरूप जाइगोट बनता है। और चौथा और आखिरी विकल्प है जाइगोस्पोर। तो दोस्तों जो शैवाल होते हैं, ठीक है, इनमें जब लैंगिक जनन होता है तो इसके फलस्वरूप जाइगोस्पोर बनता है। तो यहाँ पर हमारे प्रश्न का सही उत्तर होगा तीस चौथा विकल्प। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।